So guys welcome back to complete React JS course, जिसमें हमने काफ़ी कुछ सीख लिया था। एंड हमने प्रीवियस वीडियो में हमने सीखा था what is component, what is functional component and class component. हम कैसे कंपोनेंट क्रिएट कर सकते हैं, उसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं एंड उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। बिकॉज हम कोई भी react js प्रोजेक्ट बनाएंगे तो components is a building blocks of React, right. So आज के लेक्चर में हम सीखेंगे what is props. Other than आप कंपोनेंट अगर आप यूज़ करते हैं, कोई भी कंपोनेंट यूज़ करते हैं, तो उसको रीयूज़ करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट्स होता है Props, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इस लेक्चर में। एंड गाइस तब तक इस playlist को आप बुकमार्क कर लीजिएगा एंड प्रीवियस लेक्चर अगर नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उनको भी देख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए चलते हैं अपने ऐप में। तो आप यहाँ देख सकते हैं हमने ये लास्ट ऐप क्रिएट किया था, header my app bye bye I am footer, <laughs> ठीक है। सो, सो आप देख सकते हैं ये हमने लास्ट हमारा प्रोजेक्ट था, ठीक है। तो अब यार Props समझें कैसे, किस तरीके से समझ सकते हैं। तो यार प्रोजेक्ट बनाने में ना आप कोई भी अगर कंपोनेंट क्रिएट करते हैं, ठीक है, तो जैसे मैं एक कंपोनेंट क्रिएट करता हूँ कार डॉट जे एस, ठीक है, मैंने एक कार बना दी टार्जन, ठीक है, तो इसका नाम आप टार्जन भी दे सकते हो। अब मैं यहाँ पे अपना फंक्शन इंपोर्ट करूँगा, react, react इंपोर्ट करूँगा and then function car parenthesis and curly braces, and यहाँ पे मैं रिटर्न कर सकता हूँ एक डिव, एक क्या काम करते हैं पता है, एक फ्रेगमेंट दे देते हैं, ठीक है। ये मैंने एक फ्रेगमेंट दे दिया एंड यहाँ पे आप क्रिएट कर सकते हो अपना एक, जैसे मैंने डिव क्रिएट कर दिया एंड इसके अंदर मैंने कार का नाम दे दिया टार्जन, ठीक है, टार्जन एक कार है। सो इसका एक काम करते हैं, बेसिक स्टाइल लिख देते हैं अभी के लिए, है ना। बॉर्डर, ये बताऊंगा स्टाइल कैसे लिख सकते हैं, ठीक है। बॉर्डर वन पिक्सल सॉलिड, ठीक है, डिफ़ॉल्ट ले लेगा वो, ना एक काम करते हैं हम ये दे देते हैं, ठीक है। ये हो गया टार्जन। तो आप देख सकते हैं अभी खैर मैंने इंपोर्ट नहीं किया तो आएगा कैसे। और यहाँ पे आपको लिखना है एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट एंड कार। यार देखो बेस्ट प्रैक्टिस तो यही है, वरना आप एक काम कर सकते हो एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट, ठीक है, फंक्शन, है ना। आप इसको यूज़ भी कर लेते हैं। तो माई ऐप आप ऐप डॉट जे एस में भी डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं इसे। तो मैं यहाँ इसे इंपोर्ट करता हूँ कार, तो ऑटोमेटिक विजुअल स्टूडियो code की वजह से ये ऑटोमेटिक यहाँ पे इंपोर्ट हो गया, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये कार आ गई टार्जन, है ना, लग तो बिल्कुल टार्जन जैसी नहीं रही है ये, ठीक है। अब ये टार्जन, मुझे इस कार के कंपोनेंट को एक बार और यूज़ करना है, ठीक है, एक और कार ऐड करनी है, बट देखो फिर से टार्जन आ रहा है, राइट। यहाँ रोल आता है प्रॉपर्टीज़ का। मैं इस कार के नाम को चेंज करना चाहता हूँ और इस कंपोनेंट को बार बार रीयूज़ करना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, टार्जन एज इट इज़ रह देते हैं। यहाँ पे मैं एक कंपोनेंट पास करता हूँ कार नेम, या फिर आप पास कर सकते हो नेम। नेम में पहली कार का नाम पास करता हूँ मैं आ, क्या देख सकते हैं, किया, ठीक है, किया एक कंपनी है कार की, किया सेल्टोस नाम पास कर देते हैं, ठीक है। एंड इसमें पास कर देता हूँ मैं यहाँ पे टार्जन, ठीक है। देखते हैं क्या हुआ, यार कुछ नहीं हुआ, दोनों में टार्जन आ रहा है, है ना। हॉट रीलोड भी है, रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ, दोनों में टार्जन आ रहा है। अब इन प्रॉपर्टीज़ को हमें इस कंपोनेंट के अंदर कॉल करना होगा, ठीक है। तो आप डायरेक्ट Props लिख सकते हैं, ठीक। एंड Props के बाद यहाँ पे जैसे कि हम जानते हैं कि हम J S, J S X लिखते हैं, तो जावा स्क्रिप्ट लिख सकते हैं हम डायरेक्ट। एंड जो एट्रीब्यूट हमने यहाँ से पास किया है, जैसे कि आप देख सकते हैं नेम, वही एट्रीब्यूट यहाँ पे हमें कॉल करना है, ठीक है। तो आप देख सकते हो किया सेल्टोस एंड टार्जन दो अलग अलग नाम आ चुके हैं, ठीक है। एक बार मैं कम यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है। तो आप चाहो तो यहाँ पे प्रिंट भी करा सकते हैं इनको, ठीक है, कि क्या आ, आप पास कर रहे हैं, क्या नहीं पास कर रहे हैं, ठीक। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे दो components के नाम आ गए, किया एंड टार्जन, ठीक है। अब मैं एक बार और अगर कार को पेस्ट करता हूँ, ठीक है, एंड यहाँ नाम अगर मैं कुछ और दे दूँ, सपोज़ यहाँ पे मैं नाम दे देता हूँ सोनेट, ये भी एक किया किया का मॉडल है, एंड आप कुछ भी दे सकते हो, यार सोनेट ही दे दो, ये भी गाड़ी है, ठीक है। तो आप देख सकते हो तीसरा यहाँ पे कार आ गई जिसका नाम हमने सोनेट कर दिया, ठीक है। तो ये होती हैं प्रॉपर्टीज़, आप कैसे पास कर सकते हैं। तो अगर आपको मल्टीपल प्रॉपर्टीज़ पास करनी है ना, जैसे मैंने नेम पास कर दिया, नेम पास करने के बाद यहाँ पे मैं कलर पास कर सकता हूँ, ठीक है। कलर यहाँ पे यूज़ भी कर लेते हैं, जिससे एक बैकग्राउंड कलर ले लेते हैं, ठीक है, बीजी या बैकग्राउंड ही डाल दो, ठीक है, बैकग्राउंड कलर। अब यहाँ पे मुझे वो कलर लेना है, अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, डिफ़ॉल्ट कलर देता हूँ रेड, तो आप देखना सबका कलर रेड हो, है ना। अब मुझे कलर अलग अलग पास करने हैं, तो वो मैं कैसे करूँगा, तो यहाँ पे जावास्क्रिप्ट को कॉल करूँगा direct and props dot colour. अब वो आएगा कैसे Props डॉट कलर, यहाँ पे ये काम करते हैं, ये दोबारा लेना पड़ेगा यहाँ पे शायद, ठीक है। अभी कोई कलर नहीं आया क्योंकि यहाँ से मैंने कलर पास ही नहीं किया है, ठीक है। अब ब्लैक की जगह यहाँ पे कर देते हैं रेड, ठीक, देखते हैं रेड आ गया। सेम ऐसे हम बाकी components में भी दे सकते हैं, ग्रीन, ग्रीन हो गया। एंड एक कंपोनेंट में हम कलर पास कर देते हैं ब्राउन, ठीक है। तो तीन कलर आ गए और तीनों ही कलर अलग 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 लग रहे हैं, किया, टार्जन, सोनेट। तो यार ये था Props पास करने का तरीका। आप यहाँ से कितनी भी Props का पास कर सकते हैं ऐसे नेमिंग कन्वेंशन के साथ। आप एक ऑब्जेक्ट को भी, क्योंकि देखो यार ऐसे अगर आप Props पास करोगे तो बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हो जाएंगी कार के लिए, तो आप एक एरे भी बना सकते हो या एक ऑब्जेक्ट भी बना सकते हैं एंड उस ऑब्जेक्ट को पास कर सकते हैं बिल्कुल कार की तरह, ठीक है। एक कार का कंपोनेंट बना के उसमें कार की सारी प्रॉपर्टीज़ को एक ऑब्जेक्ट में लिख के पास कर सकते हैं, ठीक है।
तो यार देखो इस एग्जांपल में कुछ खास मज़ा नहीं आया, एक बढ़िया से एग्जांपल करते हैं जिसमें हम एक कार्ड बनाते हैं जिसमें एक इमेज, एक टाइटल और एक डिस्क्रिप्शन रहेगा, ठीक है। वो करेंगे हम with the help of chat G P T, right. हम इस प्रोजेक्ट में गाइस चैट जीपीटी का भी यूज़ करने वाले हैं जिससे आपकी भी कोडिंग स्पीड फास्ट हो एंड आप उसको इम्प्लीमेंट करके अपने प्रोजेक्ट को और फास्ट बना सकें, ठीक है। तो क्या लिखना है, क्या चाहिए हमें? So create card in create card component in React JS with image and title और डिस्क्रिप्शन, ठीक है। एंटर करते हैं। So sure I sure I can provide you. तो आप देख सकते हैं इन्हें कार्ड प्रोवाइड बना दिया बहुत अच्छा खासा, ठीक है। एंड कार्ड की PropTypes, अभी देखो यार ये हो जाए फिर मैं कार्ड PropTypes बताऊंगा क्या होते हैं, ठीक है। ये कार्ड का डेटा एंड देखो जैसा मैंने कहा था कि आप एक ऑब्जेक्ट बना के पास कर सकते हो, ठीक है। एंड उसके बाद ये सी एस एस। तो चलिए इसको इंपोर्ट करते हैं और देखते हैं कैसे यूज़ होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमें चाहिए कार्ड, तो हम इसको कॉपी करेंगे, ठीक है। इस पूरे को कंप्लीट को कॉपी करेंगे, ये केवल इसको, ठीक है। तो एक यहाँ पे हम कंपोनेंट क्रिएट करते हैं कार्ड डॉट जे एस, ठीक है। एंड यहाँ पे as it is import, import क्या करेंगे, react, ठीक है। एंड यहाँ पे कार्ड। सो आप देख सकते हैं ये मैंने एक फंक्शन बना दिया जिसके अंदर मैं प्रॉपर्टीज ली हैं इमेज, टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन, ठीक है। आप इसको पूरे को रिमूव करके यहाँ पे ओनली Props भी लिख सकते हैं, ठीक है। अभी के लिए हम ऐसे करके चलते हैं, उसके बाद धीरे धीरे करके सीखेंगे कि हम कैसे डिस डीस्ट्रक्चरिंग करेंगे, कैसे हम डायरेक्ट अलग अलग नेम्स में ले सकते हैं, ठीक है। Props dot image, props dot title, वैसे इसको रहने दो, ऑल्ट नेम है तो props dot title and props dot description या डेस्क डाल दो, ठीक है। अब इसको हमें एक्सपोर्ट भी करना है, एक्सपोर्ट का डिफ़ॉल्ट कार्ड, राइट। ये हो गया हमारा पूरा काम, इमेज आई एम जी। अब इस कार्ड को हमें इस फंक्शन में कॉल करना है, कैसे करेंगे, कार्ड, ठीक है। सिंपल कॉल हो गया। अभी इसके अंदर कुछ नहीं आएगा, आप देख सकते हो ब्लैंक आ रहा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे कोई कार्ड की प्रॉपर्टीज पास नहीं की है, ठीक है। Props ब्लैंक है, कुछ हमने प्रॉपर्टी नहीं दी है यहाँ पे, है ना, इसलिए कुछ भी नहीं आया, ना इमेज, ना टाइटल आया, ना कुछ आया, है ना। एंड ऑल्सो हमें इसकी सी एस एस भी कॉपी करनी है, ठीक है। तो यहाँ से सी एस एस उठा लो, एक बना लो file card dot C S S. अब यहाँ पेस्ट, सिंपल ये पेस्ट हो गई, ठीक है। विद शेडो कर दो यार, विद बॉक्स शेडो, बहुत सिंपल यार, चैट जीपीटी यूज़ करो आप, बहुत जल्दी जल्दी अपना कोड लिख सकते हो, ठीक है। ये आ गया विद बॉक्स शेडो, कॉपी कर लो इसे भी, सेव।
एंड यहाँ पे अब कार्ड कंपोनेंट कॉल है एंड सी एस एस आपको यहाँ पे इंपोर्ट करनी पड़ेगी। कैसे करेंगे, इंपोर्ट, जैसे आप देख सकते हो app dot C S S import है, ऐसे ही कार्ड डॉट सी एस एस, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये ब्लैंक कार्ड आ गया, पहले कुछ मैटर नहीं था, शेडो भी नहीं थी, इसलिए यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा था, बट एक ब्लैंक कार्ड आ गया, है ना। अब हमें इस कार्ड में पास करनी है प्रॉपर्टीज़, तो कैसे करेंगे, इमेज, पहले इमेज पास करेंगे, एक टाइटल पास करेंगे और एक डिस्क्रिप्शन। इसका आप एक ऑब्जेक्ट बना के भी पास कर सकते हैं, अलग अलग पास करने के बजाय, ठीक है। टाइटल में पास करूँगा सैम्पल कार्ड एंड डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, ये लाइन उठा के डाल दो, ठीक है। तो आप देख सकते हो सैम्पल कार्ड एंड उसका डिस्क्रिप्शन आ गया, बट इमेज नहीं आई, ठीक है। तो इमेज यार हम कुछ अनस्प्लैश कुछ सैम्पल इमेजेस ले सकते हैं, तो कितनी अच्छी अच्छी इमेज है, ये ले लेते हैं। कॉपी इमेज या फिर कॉपी इमेज एड्रेस, ठीक है। तो वो कहाँ पेस्ट करना है, मैं इमेज के अंदर। काफ़ी लंबा एड्रेस हो गया, ठीक है। इसको एंटर कर लो, वरना हमें ये नहीं पता चलेगा टाइटल क्या है हमारा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको सेव किया है। सो आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल कार्ड हमारा क्रिएट हो चुका है and with the help of chat G P T. ज़्यादा आपको मेहनत करनी पड़ी नहीं, मूड मारना नहीं पड़ा एंड आपका कार्ड क्रिएट हो गया, ठीक है। अब मैं इस कार्ड को करता हूँ पेस्ट एक बार और, देखो एक कार्ड और आ गया, दूसरी में लेना है, शायद वो ज़्यादा अच्छी लगेगी। क्या ले सकते हैं अपन, ये ले लेते हैं या फिर ये ले लेते हैं या ये ले लेते हैं, बहुत चूज़ी हूँ मैं यार, ठीक है। तो इसको हटा देते हैं यहाँ से पाथ को, एंड एक अपना आप असेट्स का फोल्डर बना के यहाँ पे वहाँ से भी इमेज को पाथ को पास कर सकते हैं, या फिर हम नेक्स्ट लेक्चर में अभी कुछ जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे तो उसमें हम ए पी आई कॉल करेंगे तो वहाँ से आप इमेज को ले सकते हैं, ठीक है। एंड सैम्पल कार्ड टू, ठीक है, डिस्क्रिप्शन एज इट इज़ रहने देते हैं। तो आप देख सकते हैं with the help of properties आप कितनी सिंपल तरीके से उस कंपोनेंट को रीयूज़ कर सकते हैं एंड कोई भी वैल्यू पास कर सकते हैं, ठीक है। आप देख सकते हो कार्ड वन, कार्ड टू, ठीक है। एक काम कर सकते हैं इसमें हम, नाइस ना, तो इसे ही कहते हैं सी एस एस, ठीक है। मैंने जैसे ही फ्लोट लेफ्ट करा, यहाँ पे कार्ड वन टू कार्ड थ्री ऐसे करते करते फ्लोट लेफ्ट होते रहेंगे, ठीक है। सो एक बार और पेस्ट कर लेते हैं यार, मेरा मन नहीं मानना है, ठीक है। एक कार्ड और आ गया एंड यहाँ पे इसमें हम इमेज यूज़ कर सकते हैं, हम्म, ये कर लो यार, copy image, sorry copy image address, उड़ा दो इसे, एंड यहाँ पे सैम्पल कार्ड थ्री, देखें ज़रा, देखो हमारे तीनों कार्ड आ गए और ये भी फुटर में चला गया क्योंकि हमें फ्लोट क्लियर करना होता है एक, ठीक है, एक प्रॉपर्टी होती है फ्लोट क्लियर करने की, हटा दो उसे। तो ये sample card two, sample card three, ठीक है। तो कितना ईजी हो गया कार्ड को क्रिएट करना with the help of ChatGPT and React J S properties, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि what is props type, prop types क्या होते हैं, है ना, प्रॉप टाइप कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो यार एक काम करते हैं, पहले डॉक्यूमेंटेशन में चलते हैं इसकी direct, PropTypes in React J S, ठीक है। तो PropTypes कुछ नहीं है गाइस, हम सबसे पहले टाइप चेकिंग करते हैं कि जो भी हम कंपोनेंट पास कर रहे हैं ना, जो, जो भी हम कंपोनेंट क्रिएट कर रहे हैं उसकी जो प्रॉपर्टीज़ पास कर रहे हैं वो प्रॉपर्टीज़ सही है कि नहीं। अब सही किस वे में, सपोज अगर इमेज के अंदर मैं कोई स्ट्रिंग पास कर दूं या फिर मैं कोई नंबर पास कर दूं, क्या वो चलेगा? जैसे मैं इसको हटा दूं, यहाँ से मैंने एक नंबर पास कर दिया इंटीजर, तो क्या हो गया, ब्रोकन। वैसे भी यूआरएल का पाथ तो अलग ही होता है, बट अगर मैं कुछ मल्टीप्लाई करना हूँ with the help of some values, जैसे मैंने क्या करा, एक यहाँ पे वैल्यू ली, सपोज करो डी वन मतलब डिजिट वन फोर फाइव, ठीक, एंड एक मैंने वैल्यू ले ली डिजिट टू टेन, ठीक है, एंड यहाँ पे इस, इस कंपोनेंट में मैंने यहाँ पे इस टाइटल के बाद ना क्या करा, props D one into props D two, ठीक है, मैंने ये कर दिया। तो यहाँ पे D one D two none आया है, सॉरी इधर तो नन आया है, बट इधर इसका टोटल आ गया थ्री फाइव ज़ीरो। क्या लिखा था हमने, five and ten, D five and D two, ठीक है, D one and D two, पता नहीं इसने थ्री फिफ्टी क्यों दिया इसका, पचास होता, okay sorry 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 three fifty नहीं है ये, <laughs> ये फिफ्टी है क्योंकि फाइव इंटू टेन होता है फिफ्टी, राइट। तो अब सपोज अगर मैं यहाँ पे कुछ स्ट्रिंग पास कर दूँ, मैंने नंबर पास नहीं करा, मैंने स्ट्रिंग पास कर दिया, तो क्या होगा, एन एन, क्योंकि वो वैल्यू वहाँ पे नहीं मिली उसे, या जो मल्टीप्लाई करने वाली वैल्यू थी वो नहीं मिली, ठीक है। तो इसलिए हम PropTypes का यूज़ करते हैं, इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। इसलिए हम PropTypes का यूज़ करते हैं जिससे हम उसको लिमिटेड कर सकें कि हमें अगर स्ट्रिंग चाहिए तो स्ट्रिंग मिले, इंटीजर चाहिए इंटीजर मिले, ऑब्जेक्ट चाहिए तो ऑब्जेक्ट मिले, ठीक है। तो वो यूज़ कैसे करते हैं मैं दिखाता हूँ। सो गाइस, react प्रॉपर्टीज़ को इंपोर्ट, PropTypes को इंपोर्ट करने का तरीका बिल्कुल सिंपल है, इंपोर्ट PropTypes, ठीक है, and sorry PropTypes and from PropTypes, ठीक है। आप इस तरीके से इसको इंपोर्ट कर सकते हैं, या आप इसकी ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन में भी जाके देख सकते हैं कि हम कैसे इसको इंपोर्ट कर पाते हैं, ठीक है। एंड इसके बाद आपको यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट करना है with the name of component, जैसे हमारा कार्ड कंपोनेंट है, इसके बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है PropTypes, equal to curly braces. अब जो भी आप यहाँ पे एट्रीब्यूट मंगा रहे हो, टाइटल, डिस्क्रिप्शन, इमेज, तो वो आपका किस टाइप का होना चाहिए वो यहाँ पे आपको स्पेसिफाई करना पड़ेगा। जैसे मुझे इमेज चाहिए, वो किस टाइप की चाहिए, PropTypes डॉट स्ट्रिंग, ठीक है, एंड इज़ रिक्वायर्ड, वो रिक्वायर्ड रहेगा आपका, ठीक है। जैसे सपोज मैंने क्या करा, अभी के लिए इस इमेज को यहाँ से मैंने उड़ा दिया, ठीक है, तो क्या होगा, ये ब्लैंक है यहाँ पे, तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक वार्निंग भी आ रही होगी, fail to prop type the prop image is marked as required in a card but value is undefined. मतलब आप बिना इमेज के यहाँ पे इसको यूज़ नहीं कर सकते हो, यहाँ पे एक वार्निंग भी जनरेट हो जाएगी, ठीक है। इसी तरीके से आप सब चीज़ों का डिफाइन कर सकते हो, सारी प्रॉपर्टीज़ का। टाइटल भी मुझे रिक्वायर्ड है, ठीक है, कॉमा लगाना पड़ेगा, टाइटल भी मुझे रिक्वायर्ड है, और अगर मैं किसी कार्ड में टाइटल नहीं डालता हूँ, ठीक है, तो टाइटल तो नहीं आएगा यहाँ पे, एंड सो ऑफकोर्स यहाँ पे एक वार्निंग भी आ जाएगी कि टाइटल एंड इमेज दोनों रिक्वायर्ड है, ठीक है। सेम, पहले तो एक ही एरर आ गया, फिर उसके बाद दूसरा आ गया, ठीक है। अगर जैसे मैं यहाँ से इज रिक्वायर्ड हटा देता हूँ तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे टाइटल आ गया कि टाइटल रिक्वायर्ड है। अब सपोज हमें क्या करना है कि यार कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि हमारे कार्ड में इमेज ना आए, ठीक है, तो उसके लिए हम एक काम और कर सकते हैं। PropTypes का एक वो है डिफ़ॉल्ट PropTypes, ठीक है, यहाँ पे आप डिफ़ॉल्ट PropTypes भी पढ़ सकते हैं। डिफ़ॉल्ट PropTypes क्या होता है, देखो मैं इसमें type checking, static, static type checking of props, ठीक है, एंड डिफ़ॉल्ट Props, ठीक है। तो डिफ़ॉल्ट Props आप इस तरीके से दे सकते हैं, जैसे आप प्रॉप टाइप दे रहे थे डिफ़ॉल्ट Props, ये भी PropTypes की प्रॉपर्टी आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। एंड यहाँ पे आप क्या करेंगे कि जो भी आपका नाम है ना, जैसे जो भी आपको एट्रीब्यूट पास करना है डिफ़ॉल्ट में, वो आप दे सकते हो। अब मैंने क्या करा, डिफ़ॉल्ट में एक सैम्पल इमेज दे दी यहाँ पे, हम्म, इस चलो ये सैम्पल ही आ रहा है, कॉपी इमेज एड्रेस, एंड यहाँ पे मैंने इसको पास कर दिया, ठीक है, एंड यहाँ पे कॉमा लगा दिया, एंड टाइटल भी मैं डिफ़ॉल्ट में पास कर सकता हूँ, कार्ड टाइटल, ठीक है। तो अब क्या होगा पता है कि देखो बाय डिफ़ॉल्ट में हमारी इमेज आ जाएगी, एक प्लेस होल्डर इमेज भी आप ले सकते हो। एक थोड़ा सा यार प्रोजेक्ट बनाता था, थोड़ा सा अच्छा होना चाहिए। जैसे मैंने ये सैम्पल इमेज ले लिया, कॉपी इमेज एड्रेस, ठीक है, वो तो एक इमेज शो कर रही थी, बट हम यहाँ से इसको इस तरीके से एक सैम्पल इमेज दे सकते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो एक सैम्पल इमेज आ गई और कार्ड टाइटल आ गया, मतलब यूज़र ने यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं स्पेसिफाई की है, बट स्टिल यहाँ पे हम अपने यूआई को ख़राब नहीं होने दे रहे हैं, कार्ड डिफाइन कर दे रहे हैं, ठीक है। तो गाइस ये थी Props, PropTypes. आगे हम सीखेंगे what is prop drilling, हम प्रॉप को, Props को रीस्ट्रक्चर कैसे कर सकते हैं, डी स्ट्रक्चर सॉरी डी स्ट्रक्चर कैसे कर सकते हैं, एंड ऑल्सो Props की पेरेंट एंड चाइल्ड रिलेशनशिप कैसे डिफाइन कर सकते हैं कि ये पेरेंट है एंड ये चाइल्ड है, एंड कैसे हम एक पेरेंट से चाइल्ड में प्रॉप पास कर सकते हैं, चाइल्ड से पेरेंट में पास कर सकते हैं, ठीक है। एंड नेक्स्ट लेक्चर में गाइस हम एक प्रोजेक्ट भी बनाएंगे, क्योंकि हमारा काफ़ी लेसन्स कंप्लीट हो चुके हैं जिसमें हमने component, props, import, export and काफ़ी चीज़ें सीख ली हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हमारा एक कंप्लीट प्रोजेक्ट रहेगा with the help of React J S, okay, and React J S features, okay. So चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अभी तक यार अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना एज इट इज़, ठीक है। एंड ये सीरीज़ भी फॉलो कर लेना, काफ़ी अच्छी जा रही है, ठीक। एंड इस वीडियो का सोर्स कोड मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, या फिर आप डिस्कॉर्ड कम्युनिटी भी यूज़ कर सकते हैं। एंड ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।